गुरगपुर जिले में बुद्धवार को 202 नय कुरोना संक्रमित मरीज मिले हैं जिसमें शहरी छेतर में 82 कुरोना संक्रमित मरीज मिले हैं जबकि ग्रामीर छेतर में 97 कुरोना संक्रमित मरीज मिले हैं अनिधाना छेतर में 23 कुरोना संक्रमित मरीज मिले हैं वहीं BRD Medical College गोरगपुर में 74 वर्षिया एक महिला तथा 1,42 वा 2,55 वर्षिया सहीत तीन पुर्षों की मौत हुई है इसके बाद से जिले में संक्रमितों की संख्या 58,489 हो गई है इनमें 646 की मौत हो चुकी है 55,226 लोग स्वस्थों चुके हैं जबकि active case 2617 हो गए है इस संबन में CMO डॉक्टर सुधाकर पांडे ने लोगों से विशेश सवधानियों को बरतने की अपील भी की है दोगज की दूरी, मास्क है जरूरी, समाजिक दूरी का करेपालन अपनी और अपने परिवार को बनाये स्वस्थ और सुरक्षित CMO डॉक्टर सुधाकर पांडे ने बताया कि इस बिमारी से बचने के लिए विशेश सतर्ता बरतनी होगी और लोगों को भीरभार से बचते हुए मास्क का स्तमाल करना होगा जब तक करोना की वैक्सीन सभी को नहीं लग जाती, तब तक मास्क के ही सबसे बड़ा हतियार है